ओम शांति। आज 17 अक्टूबर 2024 है। आज के Slogan से हम जानेंगे कि कौन है सच्चे सच्चे सेवाधारी। सच्चे सेवाधारी कौन से प्रकार के सेवा करते हैं, किस विधि से सेवा करते हैं, उनकी स्वयं की धारणा क्या है। आइए इन सब बातों को आज के Slogan द्वारा जानते हैं। अपने संतुष्ट खुशनुमा जीवन से हर कदम में सेवा करने वाले ही सच्चे सेवाधारी है। संतुष्टता की शक्ति सबसे महान शक्ति है। जहाँ संतुष्टता है वहाँ पर बाकी सब शक्तियाँ भी ऑटोमेटिकली आ जाती हैं, यानी संतुष्टता रूपी शक्ति व गुण के अंदर सर्व शक्तियाँ समाई हुई होती हैं, सर्व गुण समाये हुए होते हैं। और जो संतुष्ट मणि संतुष्ट सदा रहते हैं वे स्वयं प्रिय भी होते हैं, प्रभु प्रिय भी होते हैं और लोकप्रिय यानी परिवार के पसंद, परिवार के प्रिय भी होते हैं। इसलिए हर कोई उनसे भी संतुष्ट होते हैं। जो संतुष्ट मणि होते हैं वे सदा अपने पर्सनालिटी में खुशनुमा दिखाई पड़ती हैं। हर बोल उनके खुशनुमा होंगे, हर कर्म उनके खुशनुमा होंगे। जो भी आत्मा उनके संबंध संपर्क में आते हैं, उनके साथ सेवा करते हैं, उनके संग अंग संग रह करके उन्हें बहुत खुशी की प्राप्ति होती है। क्योंकि जो अंदर से संतुष्ट होते हैं वे संतुष्ट होने के कारण से खुशी की जो झलक है वो ऑटोमेटिकली वायुमंडल में फैल जाती है। खुशी की महक वायुमंडल में फैल जाती है। जब वायुमंडल में खुशी हो तो जो भी आत्माएं उस वायुमंडल के अंदर आते हैं, संपर्क में आते हैं, तो बाकी जो आत्माएं चाहे दुखी हो, अशांत हो, परेशान हो, चाहे किसी भी प्रकार के तनाव में हो, उस वायुमंडल के अंदर खुशी रूपी वायुमंडल के अंदर आने से ही उनके सारे दुख, दर्द, तनाव समाप्त हो जाते हैं। आत्मा के अंदर एक समर्थी आती है अपने आप को सक्षम बनाने के लिए। तो ये वास्तव में देखा जाए तो ये सच्ची सच्ची सेवा है। सेवा माना ही है आत्माओं के अंदर परिवर्तन लाना, दुखी आत्माओं को, अशांत आत्माओं को सुख और शांति प्रदान करना।
तो इसीलिए जो संतुष्ट मणि आत्मा है वे सदा खुशनुमा रहते हैं और खुशनुमा रहने रह कर ही दूसरों को खुशनुमा बनाना ये है सच्ची सच्ची सेवा। ऐसी आत्मा को ही सच्ची सेवाधारी कहते हैं। तो संतुष्टता का आधार क्या है ये बात जानना होगा। संतुष्टता का आधार ही है बाबा द्वारा सर्व प्राप्ति का अनुभव करना, सर्व संपन्नता का अनुभव करना। जो बाबा से सब कुछ सर्व प्राप्ति का अनुभव करते हैं वे अंदर से सदा तृप्त और संतुष्ट रहते हैं, वे भरपूरता का अनुभव करते हैं। इसलिए जो भी आत्माएं उनके अंग संग रहते हैं उनको कुछ न कुछ दाता बन देते रहते हैं और देना माना ही लेना है, यानी सदा खुशनुमा रहते हैं। तो ऐसे सच्ची सेवाधारी बन करके हमें सच्ची सेवा करनी है। ओम शांति।